हेलो फ्रेंड्स, मैं राकेश और आप सभी का फिर से मैं एक पे स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप एक एयरटेल रिटेलर हो या यहाँ पर हो आप एक एयरटेल का अर्जुन प्रतिनिधि या यहाँ पर हो आप एक एयरटेल का प्रमोटर, और अगर आप यहाँ पे एयरटेल का MNP पोर्ट करते हो तो आप इस वीडियो को पूरा कंप्लीटली देखना, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर हेल्पफुल और नॉलेजफुल भी होने वाला है। क्योंकि बहुत सारे रिटेलर भाई और यहाँ पर प्रमोटर भाई यहाँ पर परेशान रहते हैं MNP पोर्ट को लेकर, उनका यहाँ पर जो है टारगेट पूरा नहीं हो पाता है। यहाँ पर जो है उनका टारगेट छूट जाने की वजह से उनको जो यहाँ पर जो कमीशन मिलना होता है वो कमीशन यहाँ पर नहीं मिल पाता है। जो यहाँ पर कंपनी की ओर से ऑफर दिया जाता है टारगेट पूरा करने पर, वो टारगेट अगर यहाँ पर वो नहीं पूरा करते हैं तो उनका जो यहाँ पर जो है कमीशन तो मार खाता ही है, साथ ही साथ यहाँ पर जो है कंपनी की ओर से उनको यहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा यहाँ पर पनिशमेंट भी मिलता है। जैसे कि यहाँ पर उनका एयरटेल का मित्रा ऐप एप्लीकेशन का जो सिम स्वैप का ऑप्शन होता है वो राइट को यहाँ पर हटा दिया जाता है। अगर वो रिटेलर हैं या यहाँ पर वो एक प्रमोटर हैं तो उनका यहाँ पर जो है अटेंडेंस मार्क नहीं होता है, उनको यहाँ पर जो है सैलरी यहाँ पर नहीं मिलता है, सैलरी यहाँ पर जो है उनका कट हो जाता है। यहाँ पर एक टारगेट की वजह से यहाँ पर जो है वो अपना नंबर को टारगेट में एक नंबर अगर वो पीछे हो जाते हैं या यहाँ पर जो है दो नंबर पीछे हो जाते हैं या तीन नंबर पीछे हो जाते हैं तो उनको यहाँ पर जो है अटेंडेंस भी नहीं मार्क होता है और उनका यहाँ पर जो कमीशन है वो कमीशन भी यहाँ पर लॉस हो जाता है। तो आज जो मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आप वो कर लेते हो तो 101 पे यहाँ पर जो है आपका गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि यहाँ पर जो है आपका MNP पोर्ट का टारगेट यहाँ पर इजीली पूरा होगा और आप यहाँ पे जो है 101% यहाँ पर आप MNP पोर्ट कर पाओगे, यहाँ पर अपना अटेंडेंस को मार्क कर पाओगे, यहाँ पर आपको कमीशन भी मिलेगा। तो क्या है वो ट्रिक, उसे जानने के लिए आपको इस वीडियो को पूरा कंप्लीटली देखना है और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर देना है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो को बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं।
तो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर हम आ चुके हैं हमारे एयरटेल का मित्रा ऐप एप्लीकेशन के अंदर। यहाँ पर आपको स्टेप बाय स्टेप तरीके से समझाने के लिए, ताकि आप यहाँ पे सही तरीके से समझ पाओ कि कैसे यहाँ पर आपको जो है फॉल्स MNP टारगेट को यहाँ पर आपको पूरा करना है। उसके लिए यहाँ पर आपको जो है यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा प्रीपेड डिजिटल एक्टिवेशन का। तो यहाँ पर आपको प्रीपेड डिजिटल एक्टिवेशन के ऑप्शन पर आपको सबसे पहले टैप करना है। टैप करने के बाद जो है आपको थोड़ा सा प्रोसेस लेगा और आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होकर आ जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट टैब के ऑप्शन पे टैप करना होगा और यहाँ पर जैसे ही आप डॉक्यूमेंट टैब के ऑप्शन पे टैप करोगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। पहला यहाँ पर आपको यूआईडी कार्ड, आधार कार्ड का ऑप्शन और दूसरा यहाँ पर आपको आधार का ऑप्शन। तो यहाँ पर अगर आप जो है बायोमेट्रिक के द्वारा यहाँ पर सिम चालू करना चाहते हो अंगूठा लगाकर, तो यहाँ पर आपको यूआईडी कार्ड, आधार कार्ड को सिलेक्ट करना है। और अगर आप यहाँ पे जो है डॉक्यूमेंट का फोटो अपलोड करके अगर आप यहाँ पे सिम कार्ड चालू करना चाहते हो लाइव फोटो कस्टमर का लेकर, तो आपको इस जगह पे टैप करना है अदर वाले ऑप्शन पे। जैसे ही आप यहाँ पे अदर वाले ऑप्शन पे टैप करोगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा डिजिटल केवाईसी का ऑप्शन, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। तो डिजिटल केवाईसी के ऑप्शन पे आपको यहाँ पर टैप करना है। टैप करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होकर आएगा। यहाँ पर आपको एक्टिवेशन फॉर्म, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पर आपको जो है सबसे पहले ऊपर में मांगेगा कस्टमर का लाइव फोटो, जैसा कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। तो कस्टमर का लाइव फोटो लेते वक्त यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि कस्टमर का बैकग्राउंड यहाँ पर व्हाइट होना चाहिए। अगर आपके पास कस्टमर का व्हाइट बैकग्राउंड नहीं रहेगा तो यहाँ पर आपको जो है फोटो यहाँ पर अपलोड नहीं होगा। पहला यहाँ पर आपको जो है प्रोसेस यहाँ पर आपको कंप्लीट नहीं होगा, तो आगे जो है प्रोसेस बढ़ेगा नहीं। तो उसके लिए यहाँ पर जो है कस्टमर का लाइव फोटो ले लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे पीओआई के ऑप्शन पे टैप करना है और यहाँ पर आपको कस्टमर का डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना है जो कस्टमर अपने साथ डॉक्यूमेंट लेकर आया है। जैसे कि यहाँ पर मान चलो अगर आधार कार्ड कस्टमर लाया तो आधार कार्ड को सेलेक्ट करना है, वोटर कार्ड लाया तो वोटर कार्ड, डीएल लाया तो डीएल, यहाँ पर पासपोर्ट लाया तो पासपोर्ट, या फिर कोई भी गवर्नमेंट आईडी यहाँ पर लेकर आया तो वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लोगे। जैसे कि यहाँ पर मैं एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, तो मैं यहाँ पर आधार कार्ड को सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, अगर कस्टमर आधार कार्ड लेकर आया है तो आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि यहाँ पर आपको जो है ऊपर में देखने को मिलेगा फेस डिटेल का ऑप्शन। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, तो यहाँ पर आपको फेस डिटेल के ऑप्शन पे टैप करना है और यहाँ पर जो है कस्टमर का आधार कार्ड का जो क्यूआर कोड होता है उसको यहाँ पर आपको सही तरीके से स्कैन कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्यूआर कोड को स्कैन करोगे तो यहाँ पर जो है कुछ कुछ डिटेल ऑटोमेटिक यहाँ पर फिल हो जाएगा। आपको जो है फिल करने का जरूरत नहीं पड़ेगा। यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट फिल करने में यहाँ पर आपको आसानी होगा, जो यहाँ पर आपको जो है ये मदद करेगा फेस डिटेल का ऑप्शन से। तो उसके लिए यहाँ पर आपको ये यूज़ कर लेना है। अगर यहाँ पर फेस डिटेल ऑप्शन यहाँ पर डिटेक्ट नहीं करता है, कस्टमर का क्यूआर कोड स्कैन नहीं लेता है, तो यहाँ पर आपको जो है इस जगह पर टैप करना है और यहाँ पर आधार कार्ड या फिर जो भी डॉक्यूमेंट लेकर आया है उसका फ्रंट साइड का फोटो और उसके बाद यहाँ पर बैक साइड का फोटो ले लेना है आपको प्लस वाले आइकन पर टैप करके। जैसे ही आप यहाँ पे ले लोगे तो यहाँ पर आपको जो है ये अपलोड हो जाएगा। दोनों अपलोड होने के बाद आपको जो है यहाँ पर ऑटोमेटिक यहाँ पर दस्तावेज नंबर आ जाएगा। उसके बाद जो है इसे ऊपर की स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको सेम पीओआई के ऑप्शन पे टिक मार्क रहने देना है। यहाँ पर आपको जो है इसे कुछ छेड़खानी नहीं करना है। उसके बाद उसके बाद आपको जो है इसे ऊपर की स्क्रॉल करते हुए यहाँ पर जो है कस्टमर का आपको जो है नाम डालना होगा। कस्टमर का नाम अगर ऑटोमेटिक फिल हो जाता है तो अच्छा बात है, नहीं तो यहाँ पर आपको जो है नाम डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे मंथ, डेट और ईयर्स के फॉर्मेट में यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ डालना है। यहाँ पर आपको जेंडर पर टैप करना है और यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। कस्टमर क्या है, मेल है या फीमेल, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लोगे। यहाँ पर जो भी है वो यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद आपको जो है नीचे फादर नेम डालना है। कस्टमर का जो डॉक्यूमेंट में एड्रेस में होगा वो यहाँ पर आपको जो है फिल कर देना है यहाँ पर कस्टमर का फादर्स नेम। नीचे यहाँ पर आपको अल्टरनेट नंबर मांगा जाएगा, तो अल्टरनेट नंबर यहाँ पर कंपलसरी है, तो आपको यहाँ पर अल्टरनेट नंबर डाल देना है। जो कस्टमर अपने साथ लेकर आया उसमें ओटीपी जाएगा 6 डिजिट का सिम चालू करते वक्त, तो ये आपको यहाँ पर ध्यान से फिल करना है सही नंबर, यहाँ पर आपको रॉन्ग नंबर को नहीं फिल करना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे जो है देखने को मिलेगा दो ऑप्शन, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो पर्सन विथ डिसेबिलिटी का यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को ये यस और नो का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो अगर यहाँ पर जो है कस्टमर विकलांग है तभी आप यहाँ पे यस वाले ऑप्शन पे टिक मार्क रखोगे। अगर यहाँ पर जो है कस्टमर विकलांग नहीं है, स्वस्थ है पूरी तरीके से, तो यहाँ पर आपको जो है नो के ऑप्शन पे टिक करना है। उसके बाद इसे ऊपर की स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको एड्रेस का यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर आपको एड्रेस फिल करना है। जो यहाँ पर डॉक्यूमेंट में यहाँ पर जो दे रहा है डॉक्यूमेंट में जो एड्रेस है वही एड्रेस को यहाँ पर फिल करना है। कोई अपने मन से एड्रेस को फिल नहीं करना है, तो नहीं तो मिसमैच होगा, तो ये यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट रिजेक्ट हो जाएगा, आपका सिम कार्ड नहीं चालू होगा।
यहाँ पर आपको जो है मांगा जाएगा यहाँ पर हाउस नंबर, तो अगर आधार कार्ड है तो यहाँ पर हाउस नंबर नहीं होता है तो आप यहाँ पे जीरो डाल दोगे। यहाँ पर आपको जो है लैंडमार्क मांगा जाएगा, तो जो भी लैंडमार्क यहाँ पर जो है आधार कार्ड में होगा वो यहाँ पर आपको फिल करना है। अगर वोटर आईडी है तो यहाँ पर जो वोटर आईडी में हाउस नंबर है वो डालना है। और यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि यहाँ पर आपको जो है एरिया का पिन कोड को सबसे पहले डालना है, ताकि यहाँ पर जो है ऑटोमेटिक कुछ कुछ यहाँ पर एड्रेस ऑटोमेटिक फिल हो जाए, जैसे कि यहाँ पर सिटी, स्टेट, लोकेलिटी वगैरह ऑटोमेटिक यहाँ पर जो है कुछ कुछ फिल हो जाए। ये एड्रेस फिल करने के बाद आपको जो है इसे ऊपर स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको MNP वाले ऑप्शन पे टिक मार्क करना है और जैसे ही आप यहाँ पे MNP वाले ऑप्शन पे टिक मार्क करोगे तो यहाँ पर आपको से मांगा जाएगा यहाँ पर यूपीसी कोड फोटो। अगर मान चलो आपके पास यूपीसी कोड फोटो नहीं है और यहाँ पर आपको अपना टारगेट को पूरा करना है तो उसके लिए यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि कैसे यहाँ पर जो है आपको टारगेट पूरा करना है ताकि यहाँ पर आपका जो है टारगेट पूरा हो जाए और यहाँ पर आपका अटेंडेंस भी मार्क हो जाए। तो यहाँ पर जो है आपको इस जगह पर यहाँ पर आपको मांगा जाएगा यूपीसी कोड का फोटो, तो यहाँ पर आपको जो है अपना फ़ोन पे कोई भी मैसेज है तो उसका आप यहाँ पे फोटो क्लिक कर सकते हो, नहीं तो आपके पास कोई भी पुराना यूपीसी कोड है तो आप उसका जो है यहाँ पर फोटो को क्लिक कर लोगे। करने के बाद यहाँ पर जो है आपका मांगा जाएगा यहाँ पर आपको जो है कस्टमर का मोबाइल नंबर, तो कस्टमर का जो आप यहाँ पे MNP करना चाहते हो वो मोबाइल नंबर डालना है। जैसे कि आप मान चलो जियो का अगर करना चाहते हो तो जियो का कोई भी नंबर यहाँ पर सेलेक्ट कर लोगे। उसके बाद यहाँ पर जो है उसी नंबर को दोबारा से यहाँ पर डाल देना है। डालने के बाद आपको यहाँ पर टैप करना है और यहाँ पर प्रीपेड को सिलेक्ट कर लेना है। ये सारा कुछ ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। यहाँ पर आपको यूपीसी कोड यहाँ पर डालना है, यहाँ पर फॉल्स यूपीसी कोड को डालना है। जैसे कि मान चलो अगर यहाँ पर जियो का करना चाह रहे हो, जियो का टारगेट दिया गया है MNP का, तो यहाँ पर जेबी या फिर जे डब्ल्यू कुछ करके यहाँ पर जे पहले होना चाहिए, जे के बाद आपको जो है जैसे कि जियो और फिर उसके बाद यहाँ पर जो स्टेट का आप यहाँ पर करना चाहते हो वो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लोगे। उसके बाद अपने मन से यहाँ पर जो है टोटल आठ डिजिट का यहाँ पर आप बना लोगे यूपीसी कोड। बनाने के बाद आपको जो है यहाँ पर यूपीसी जनरेट डेट पे सेम डेट आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लोगे। यहाँ पर आपको यूपीसी जनरेट डेट भी यहाँ पर सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर जो है सिम नंबर स्कैन पे यहाँ पर टैप करना है और यहाँ पर आपको ब्लैंक सिम जो यहाँ पर दिया जाता है डिस्ट्रीब्यूटर की ओर से सीवाईएन सिम, वो यहाँ पर आपको स्कैन कर लेना है। क्यूआर कोड स्कैन करने के बाद यहाँ पर ऑटोमेटिक आपका सिम नंबर, आईएमसी नंबर ये फिल हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर टैरिफ प्लान के ऑप्शन पे टैप करना है। यहाँ पर टैरिफ प्लान को सेलेक्ट कर लोगे जो एफआरसी को आप यहाँ पे करना चाहते हो। जैसे कि यहाँ पर मैंने एक सौ उनासी का सेलेक्ट किया है एफआर को। उसके बाद इसे ऊपर की स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आपको टैप करना है और यहाँ पर आपको सेल्फ एम्प्लॉय को आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है फर्स्ट नंबर वाले ऑप्शन पे। उसके बाद यहाँ पर जो है कस्टमर का ईमेल आईडी मांगा जाएगा, तो यहाँ पर ईमेल आईडी डाल सकते हो, नहीं तो आप इसे छोड़ सकते हो। एग्जिस्टिंग में आपको यहाँ पर वन डालना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है ऑपरेटर मांगा जाएगा, जो अल्टरनेट नंबर आपने डाला है वो ऑपरेटर कौन सा है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लोगे। कोई भी ऑपरेटर को यहाँ पर ऐसे सेलेक्ट कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर अगर आप जो है जेन्युइन सेलेक्ट करना चाहते हो तो कर सकते हो। उसके बाद इसे ऊपर स्क्रॉल करके यहाँ पर आपको जो है डिक्लेरेशन बाय कस्टमर का ऑप्शन पे टिक करना है। इस जगह पे टिक करने के बाद आपको जो है कस्टमर के नंबर पे ओटीपी जाएगा, जो आपने अल्टरनेट नंबर डाला है इस जगह पे सेंड करने के बाद कस्टमर के नंबर पे ओटीपी जो जाएगा वो ओटीपी को आप यहाँ पे फिल करके सबमिट कर दोगे। करने के बाद जो है आपको यहाँ पर जो है नीचे आपका रिटेलर का लाइव फोटो लेना है। उसके बाद आपको इस जगह पे टिक करना है और इसे ऊपर की स्क्रॉल करते हुए यहाँ पर आपको जो है सेंड ओटीपी कर देना है। सेंड ओटीपी करते ही यहाँ पर जो है रिटेलर के नंबर पे ओटीपी जाएगा सिक्स डिजिट का, वो ओटीपी को यहाँ पर डाल करके सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आपको नीचे सबमिट कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे सबमिट करोगे तो यहाँ पर जो है आपका MNP सक्सेसफुली यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है, जो मैंने आपको ऊपर में ही बता दिया था कि यहाँ पर आपको जो है MNP का यहाँ पर जो आप कर रहे हो प्रोसेस वो यहाँ पर आपको फॉल्स करना है और फॉल्स करोगे यहाँ पर यूपीसी कोड खुद से बना के जनरेट करना है। जैसे कि यहाँ पर आपको जो है डम्मी कोड मैंने आपको पहले भी बताया है वीडियो बनाकर, यहाँ पर आपको dummy code UPC code generate करके बनाना है और यहाँ पर जनरेट करके यूपीसी जनरेट यहाँ पर कर लेना है डम्मी, और डम्मी करके यहाँ पर आपको MNP कर लेना है। MNP करोगे तो यहाँ पर आपका MNP सक्सेसफुल हो जाएगा। कुछ देर बाद होगा क्या कि ये आपका MNP जो है 24 घंटे के अंदर यहाँ पर आपका फेल्ड हो जाएगा। 24 घंटे के अंदर यहाँ पर जो है आपको कंपनी की ओर से जो है आ, ये आपका जो है वहाँ पर दिखाया जाएगा सिस्टम में कि ये MNP फेल्ड हो चुका है, रिजेक्ट हो चुका है। लेकिन यहाँ पर जो है आपका यहाँ पर आपका जो है कैप में यहाँ पर दिखाया जाएगा यूपीसी गलत डालने की वजह से ये जो है आपका MNP फेल्ड हुआ है। तो आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि जब भी आपके पास जो है ग्राहक MNP करवाने आएगा तो आप ये जो है MNP करवाने जो ग्राहक आएगा उसमें यहाँ पर आपको सही तरीके से फिर से आप यहाँ पे जो है फ्रेश तरीके से आप यहाँ पे MNP कर सकते हो। यहाँ पर आप जो है वो नंबर आपका जो है काउंट होगा और ये जो आपका आपने MNP किया है फॉल्स MNP वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर जो आपने MNP किया था डम्मी वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा और आपका एक MNP काउंट हो जाएगा। लेकिन तब तक के लिए यहाँ पर जो है आपका 24 घंटे के लिए ये MNP आपने जो फॉल्स किया है वो MNP काउंट होगा और यहाँ पर आपका टारगेट भी पूरा होगा और यहाँ पर जो है आप बचे रहोगे। जो यहाँ पर कंपनी बार बार आपको परेशान करती है कि आपने कितना MNP किया है, MNP करो करके, इस तरह से यहाँ पर आपको जो कॉल किया जाता है वो आप जो है यहाँ पर बच सकते हो। और यहाँ पर आपका नुकसान क्या होगा कि यहाँ पर आपको जो ब्लैंक सिम कार्ड यहाँ पर मिलता है सी सिम, वो यहाँ पर आपका पूरी तरीके से वो रिजेक्ट हो जाएगा, आपका वो दोबारा काम में नहीं आएगा। तो यहाँ पर आपका जो है सिम कार्ड पाँच रुपया का यहाँ पर जो है लॉस होगा, लेकिन यहाँ पर आपका जो है टारगेट पूरा हो जाएगा। और यहाँ पर जो है आप कुछ इस प्रकार से यहाँ पर फॉल्स MNP करके यहाँ पर अपना टारगेट को इजीली पूरा कर पाओगे।
तो आज की वीडियो में आपको इसी के बारे में बताने वाला था। तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन कॉल पर प्रेस कर दें। और अगर आपको वीडियो से रिलेटेड किसी प्रकार का सवाल सुझाव तो नीचे डिस्क्रिप्शन पर मैंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर, साथ ही साथ मैंने अपना TELEGRAM चैनल का लिंक दे रखा है, तो आप अपने भाई को वहाँ पर जाकर ज्वाइन कर सकते हो। अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो जाकर फटाक से ज्वाइन कर लो, क्योंकि इसी तरीके का जो है अपडेट मैं आपको TELEGRAM चैनल पर भी देता रहता हूँ। तो आप जाकर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि जो भी लेटेस्ट अपडेट आता है यहाँ पर टेलीकॉम से रिलेटिव तो वो मैं आपको जो है वहाँ पर शेयर कर देता हूँ। तो आपने जो है अभी तक ज्वाइन कर ही लिया होगा, मैंने यहाँ पर जो है आपको कहा और आपने ज्वाइन भी कर लिया, बहुत ही थैंक यू उसके लिए। और यहाँ पर चलिए आज के लिए वीडियो इतना ही, फिर मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय और जय हिंद।